नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप Live Cities देख रहे हैं। देखिए, बिहार में बड़े लेवल पर शिक्षकों को लेकर नियुक्ति निकाले गए थे, तमाम लोगों का एग्जाम लिया गया, रिजल्ट भी घोषणा हो गया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गांधी मैदान में तमाम लोगों को नियुक्ति पत्र वितरण किए, आप सभी लोग जानते हैं। पर जीतन राम मांझी का कहना था कि इसमें धांधली हुआ है। जब अब उन लोगों को Posting करने की बारी आई है तो इसमें भी बड़ा घोटाला हो रहा है। देखिए, जीतन राम मांझी Twitter अकाउंट पे ट्वीट करते हैं और साफ शब्दों में लिखते हैं कि पहले तो जो नियुक्ति प्रक्रिया हुआ उसमें धांधली हुआ और अब घोटाला किया जा रहा है। बिहार के जो बाहर के लोग हैं उनसे उनसे पैसे लेकर उनको शहरों में Posting दिया जा रहा है और जो बिहारी हैं उनको गांव में भेजा जा रहा है। देखिए, जीतन राम मांझी का गुस्सा एक बार फिर से नीतीश तेजस्वी की सरकार पे फूटा है। देखिए, जीतन राम मांझी अपने ट्वीट वाले पोस्ट में भी लिखते हैं कि चाचा भतीजा हैं, ये नोट खाते हैं क्या। देखिए, जीतन राम मांझी किस तरीके से नीतीश तेजस्वी की सरकार को घेर रहे हैं, उन्होंने ट्वीट किया है। ट्वीट के माध्यम से जीतन राम मांझी काफ़ी कुछ बिहार सरकार पे बरस रहे हैं। देखिए, बिहार में बड़े लेवल पे शिक्षकों को लेकर नियुक्ति निकाले गए, तमाम चीज़ जो प्रक्रिया है वो पूरे हो गए, पर ज्वाइनिंग की बारी आई है। जो टीचर हैं उनको गांव में भी जाना है, बच्चों को पढ़ाना है, पर जीतन राम मांझी नीतीश तेजस्वी की सरकार पर बड़ा आरोप लगा रहे हैं, बड़ा बयान दे रहे हैं, कह रहे हैं कि पहले तो धांधली हुआ और अब जब ज्वाइनिंग करवाना है तो इसमें कहीं ना कहीं बड़ा घोटाला हो रहा है। देखिए, जीतन राम मांझी Twitter अकाउंट पर क्या कुछ लिखे हैं, आप सभी लोग अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि जीतन राम मांझी किस तरीके से Twitter अकाउंट पर नीतीश तेजस्वी की सरकार को घेरा उन्होंने, और ये तमाम जो बात है वो जीतन राम मांझी अपने Twitter अकाउंट पर लिखे हैं। और उसके बाद देखिए, जीतन राम मांझी भी नीतीश तेजस्वी पर खूब बरस रहे हैं, खूब बोल रहे हैं। देखिए, इसके पहले भी जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र बांट रहे थे, उसी दौरान उसी दिन जीतन राम मांझी भी अपने आवास पर लोगों का फरियाद सुन रहे थे। जो अभ्यर्थी या सफल हो गए थे या फिर जिनको परेशानी था, उन तमाम अभ्यर्थियों को लिए जीतन राम मांझी ने अपना दरवाज़ा खोल दिया था और साफ शब्दों में कहा जा रहा था कि वो आए, अपना समस्या बताए। पर देखिए, जीतन राम मांझी एक बार फिर से BPSC के थ्रू शिक्षकों के नियुक्ति पत्र हुए, बहाली निकाली गई और अब जीतन राम मांझी का बड़ा बयान सामने आया है कि जो बिहार के बाहर के राज्य के जो लोग हैं, यानी बिहार से जो बाहर के लोग हैं, अन्य राज्य के लोग हैं, उनसे पैसे लेकर शहरों में Posting करवाया जा रहा है और जो बिहारी हैं उनको गांव में भेजा जा रहा है। क्या कुछ कर रहे थे जीतन राम मांझी, क्या ट्वीट था वो आपने देखा। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे लाइव साथ। धन्यवाद।